नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। दोस्तों, हमने बिहार के सभी जिलों में पर्यटन स्थल के अपने इस सीरीज में अब तक कई जिलों के पर्यटन स्थलों के बारे में आपको बताया है। तो चलिए इस कड़ी को जारी रखते हुए आज हम बिहार के पश्चिमी हिस्से में स्थित कैमूर जिले के पर्यटन स्थल की चर्चा करते हैं। बिहार का यह कैमूर जिला कुदरती रूप से काफी खास माना जाता है। 1993 में गठित इस जिले में कई ऐसे आकर्षक स्थल हैं जो आपको आनंदित कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं उनके बारे में। पहले हम बात करते हैं जलप्रपात की, या आसान भाषा में कहें तो झरनों की। कैमूर की पहाड़ियां कई खूबसूरत जलप्रपातों का घर भी मानी जाती है। यहाँ पर दो जलप्रपात मुख्य है। चैनपुर का करकटगढ़ जलप्रपात जो कि कैमूर वन्य जीव अभयारण्य के पास स्थित है। चारों तरफ से प्राकृतिक खूबसूरती से भरे हुए इस जलप्रपात पर दूर दूर से सैलानी मौज मस्ती करने और पिकनिक मनाने के लिए आते हैं। पर्यटक यहाँ बोटिंग, स्विमिंग, फिशिंग जैसे रोमांचक गतिविधियों का आनंद उठा सकते हैं। दूसरा है कैमूर जिले के भभुआ औधोरा मार्ग पर स्थित तेलहर कुंड, जो कि दुर्गावती नदी के काफी निकट स्थित है। आप तेलहर कुंड जलप्रपात की सैर का भी आनंद ले सकते हैं। खासकर मानसून के दौरान यहाँ की खूबसूरती देखने लायक होती है। दूसरा है कैमूर वन जीव अभ्यारण्य। यह अभ्यारण्य भभुआ नगर के पास स्थित है। इस अभ्यारण्य का क्षेत्रफल 1342 वर्ग किलोमीटर है, जो मुख्यतः पहाड़ियों और ऊंचाई नीची भूमि पर सीमित है। इन वनों में ब्लैक बक, नीलगाय, चिंगारा, बाघ, चीते, हाइना, स्लॉथ बियर आदि सामान्य रूप से पाए जाते हैं। यहाँ पर कुछ झीलें भी हैं, जिनमें से कालीधा और अनुपम झील में मछलियां पाई जाती हैं। साथ ही आप यहाँ 70 प्रजातियों के पक्षियों को भी देख सकते हैं, जिनका यह निवास स्थान है। हालांकि यह संख्या सर्दियों में बढ़ जाती है, जब यहाँ मध्य एशिया क्षेत्र के पक्षियों का प्रवेश होता है। तीसरा है माता मुंडेश्वरी का मंदिर। कैमूर जिले में स्थित यह एक काफी प्राचीन मंदिर है, जो कि पंवार पहाड़ी के शिखर पर स्थित है, जिसकी ऊंचाई लगभग 600 फीट है। कहते हैं कि चंड मुंड नाम के असुर का वध करने के लिए देवी यहां आई थी, तो चंड के विनाश के बाद मुंड युद्ध करते हुए इसी पहाड़ी में छिप गया था। यहीं पर माता ने मुंड का वध किया था, इसीलिए यह मंदिर माता मुंडेश्वरी देवी के नाम से प्रसिद्ध है। यह पत्थर से बना हुआ अष्टकोणीय मंदिर है। इस मंदिर के पूर्वी खंड में देवी मुंडेश्वरी के पत्थर से भव्य और प्राचीन मूर्ति मुख्य आकर्षण का केंद्र है। मां वाराही रूप से विराजमान है, जिनका वाहन महिष है। इस मंदिर के मगध भाग में पंचमुखी शिवलिंग स्थापित है। चौथा है बख्तियार खां का रोजा। चैनपुर के निकट स्थित बख्तियार खान का मकबरा इंडो अफगान वास्तुकला का सुंदर नमूना है। बख्तियार खान महान अफगान शासक शेरशाह सूरी के रिश्तेदार एवं सेनापति थे। उनकी जागीर चैनपुर में थी। 16वीं सदी में निर्मित भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा संरक्षित यह इमारत सासाराम में स्थित शेर शाह के पिता हसन खां सूर के मकबरे का प्रतिरूप है। यह हसन खान के मकबरे से काफी बड़ा और सुंदर है। शेरशाह और हसन खान के मकबरों सहित बिहार सहित अफगान वास्तुकला की तीन प्रमुख इमारतों में शुमार यह मकबरा 288 फीट लंबे एवं 230 फीट चौड़े विशाल आंगन में 8 फीट ऊंची मजबूत चार दीवारी के बीच स्थित है। अन्य गंतव्यों में आप हरसू ब्रह्मा मंदिर जा सकते हैं जो कि चैनपुर में स्थित है। इसके अलावा आप पीर बाबा का मजार जा सकते हैं। चांद प्रखंड के पतेसर गांव में स्थित पीर बाबा का मजार अपने मनोरम दृश्य के लिए काफी प्रसिद्ध है। लोगों में यह अपार श्रद्धा है कि यहाँ जो भी भक्त चादर चढ़ाते हैं उनकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होती है, ऐसा माना जाता है। फिर आप वैद्यनाथ मंदिर भी जा सकते हैं जो देवहलिया रामगढ़ में स्थित है। खजुराहो के कंदरिया महादेव मंदिर के समान अष्टकोणीय आधार और शिखर वाला यह शिव मंदिर है। स्थानीय किंवदंतियों के अनुसार चंदेल राजा विद्याधर धांग द्वारा 11वीं सदी में इसका निर्माण कराया गया था। उसने मंदिर के चारों कोण पर चार तालाब, ध्रुवकुंड, रुद्रकुंड और ब्रह्माकुंड और विष्णुकुंड भी बनवाए थे, जिसमें से दो आज भी विद्यमान है। खजुराहो के कुंदरिया महादेव मंदिर के समान अष्टकोणीय आधार और शिखर वाला यह शिव मंदिर है। आगे हम बात करेंगे यहाँ के प्रमुख महोत्सव के बारे में। झांझरकट महोत्सव सहसराम में 6 किलोमीटर दक्षिण में कैमूर पर्वत श्रृंखला पर झांझरकुंड और धुआंकुंड के बीच में लगभग एक दर्जन छोटे बड़े झरने हैं। इस स्थान पर सहसराम सिख अंगरेहरी समुदाय के लोग इस महोत्सव का आयोजन करते हैं। इसका आयोजन बरसात के मौसम में विशेषकर शनिवार और रविवार को किया जाता है। इसमें भाग लेने के लिए पूरे बिहार और पड़ोसी राज्यों से भी लोग आते हैं। तो दोस्तों, आज हमने आपको बिहार के पर्यटन स्थलों को बताने के क्रम में कैमूर की सैर कराई। अब अगले वीडियो में हम आपको बिहार के दूसरे जिले के बारे में बताएंगे। वीडियो को लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। हमारे चैनल Bihari news को भी सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।